So, hey guys, आगए फिर से एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ And guys, इस वीडियो इस अबाउट टॉप फाइब पावर बैंक्स अंडर थाउजन रुपीज And guys, जो लोग मेरे पुराने वीवर्स हो, वो लोग सोच रहे होंगे कि क्या ये वीडियो सब्सक्राइबर्स कमेंट के उपर है So, yeah, इस वीडियो इस कमेंटेट वाई सिरसेंदू पाजा So, guys, आप में से बहुत सारे लोगों को पता है कि मैं अउनली सब्सक्राइबर्स कमेंट के उपर ही वीडियो बनाता हूँ अरे, अरे, यार मैं क्या ही कहूँ, पहले थोड़ा तो इंट्रो देना पड़ता है ना So, चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं So, चलिए, गाइस, बिना टाइम अरे, हाँ, हाँ, पता है, बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को करते हैं स्टार्ट, अब जल्दी से स्टार्ट तो कर अरे, यार, अब मैं क्या ही कहूँ, ये तो लगता है सांती से वीडियो भी नहीं बनाने देगा, यार So, गाइस, वीडियो को स्टार्ट होने से पहले मैं बता दू कि इस वीडियो में जितने भी पावर बैंक्स हैं, उन सभी पावर बैंक्स के जो है, एक छोटा सा मिनिमम क्राइटीरिया रखा गया है जैसे कि प्राइस जो है, वो थाउजन रुपीज के अंदर होनी चाहिए, बैसिकली थाउजन रुपीज के अंदर ही ये वीडियो है And capacity जो है, 10,000 mAh का बैटरी होनी ही चाहिए And ports के मामले में बात करें, तो एक USB Type-C, USB Type-A and in and output होने चाहिए And इसमें जो है, आपको 18W का Fast Charging Support मिलेगा, क्योंकि अभी 12-13,000 की फोन में भी आपको Fast Charging मिलता है So ये ही है Basic Criteria, so बहुत ही मजा आएगा, चलिए, नमबर 5 से स्टार्ट करते है So दोस्तों, पाँचवे नमबर पे आता है, Philips का Power Bank ये Power Bank में आपको 10,000 mAh की बैटरी मिलती है And 18W का Fast Charger मिलता है And obviously 999 रूपीज है, हजार रुपे के अंदर है इस Power Bank का अच्छी बात ये है, कि इसमें जो है, आपको 5 color option मिलते हैं तो आपको जो भी पसंद वो आप ले सकते हो And guys, Ports की बात करें, तो इसमें आपको Micro USB and Type-C दोनों ही Ports मिलते हैं जैसे कि आप स्क्रीन में राइट साइड में देख सकते हो So जैसे कि आपको 5 इसमें color option मिलते हैं तो अगर आपको colorful Power Bank चाहिए, तो obviously आप इस Power Bank के तरफ जा सकते हो Under 1000 रूपीज के अंदर So दोस्तो नमबर 4 में जो Power Bank आता है उसका नाम है OnePlus Power Bank इस Power Bank के मुझे सबसे अच्छी चीज जो लगी इसकी जो built quality वो बहुत ही अच्छी है And इसके अंदर और एक चीज अच्छी है कि इसमें आपको 30 layer advanced circuit protection मिलते हैं इससे आपको जो है इसमें sort circuit देखने को नहीं मिलेगा तो अच्छा है इस Power Bank में आपको दो USB Type-A output मिलता है And input में जो है आपको एक ही जो है Type-C input मिलती है And इसी के साथ 10,000 mAh की capacity 18W का fast charging And black and green दो color option के साथ इस Power Bank की price है 1099 एक जान निन्याने रूपे इसकी price है So guys अब जो है हम सबसे महंगे से सबसे सस्ते Power Bank के तरफ जाएंगे जिसका नाम है Petron Dynamo Pro Power Bank इस Power Bank में खासियत यह है इसमें आपको LED indicators मिलेंगे Charging indicators जो 25% 50% ऐसे करके And बाखी सारे features सेम है 18W का fast charger 10,000 mAh की battery और भी जो USB ports होते हैं सभी सेम है बस इसका price जो है 699 है कम है तो अगर आपका budget कम है तो obviously यह तीन नमबर पर आता है आप इस Power Bank के तरफ जा सकते हो And हाँ guys जो भी Power Banks में बता रहा हूं सभी के links जो है मैं description में दे रहा हूं तो वहाँ से आप check out कर सकते हो And guys second number Power Bank is Realme Power Bank 2 And it has 13 layer advanced circuit protection इस Power Bank में भी आपको advanced circuit protection देखने को मिलेंगे And यह पहले और दूसरे नमबर का जो Power Bank है बहुत ही safe है इस Power Bank में आपको 18W की fast charging And 10,000 mAh की capacity मिलेगी But हाँ इस Power Bank में आपको सिर्फ एक ही negativity देखने को मिलेगी इसमें जो है आपको सिर्फ एक ही USB Type-C And USB Type-A output देखने को मिलेगा जो की एक negative point है But अगर आप 999 हिसब के देखोगे तो इसमें जो है branding देखोगे Build quality देखोगे Look wise देखोगे तो आपको भी पसंदा जाएगा So this part में come at number 2 in my list So guys अगर आपने वीडियो को यहां तक देख लिया है इसका मतलब है कि आपके अंदर बहुती ज़ादा patience है तो मैं आपको बता दू कि इस वीडियो को बनाने में बहुती ज़ादा मेहनत लगी है And guys अगर आपको वीडियो से थोड़ी सी भी information मिली हो अगर आपको वीडियो से थोड़ी सी भी help मिली हो तो वीडियो को like and channel को subscribe करना बनता है क्योंकि ऐसा ज़रूरी नहीं कि मैं आपको पूरी तरह से help कर पाऊं क्योंकि आप तो मेरे इस अकेले वीडियो को देखकर आप खरीदोगे नहीं आप पहले 4-5 वीडियो देखोगे फिर आप decide करोगे कि आपका कौन सा power bank खरीदना है तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि मैं आपको पूरी तरह से help कर पाऊं और बिल नोटिफिकेशन को ज़रूर से hit करना है नहीं तो आपको पता नहीं चलेगा कि आपका वीडियो बना है या नहीं फिर आप चोचोगे कि यार वीडियो बना ही नहीं वीरे बेकार में कमेंड किया तो ज़रूर से बिल नोटिफिकेशन को hit कर देना है एंड दोस्तो फर्स्ट नंबर पे पार बैंक है वो है MI पार बैंक 3i सब कुछ आथा इस पार बैंक में अंदर एंड इसका प्राइस जो है हजार रुपे के अंदर है तो ये अच्छी बात है इसके अलावा 10,000 mAh की capacity है 18W का fast charging support है इसमें आपको aluminium casing मिलती है मतलब इसकी build quality very very well इसके build quality बहुत ही अच्छी है एंड गाईस इस पार बैंक में आपको 4 ports मिलते हैं एक micro USB, एक USB type C and 2 USB type A ये 4 ports मिलते हैं total इसमें आपको and हाँ safety के लिए circuit protection 12 layer circuit protection भी इसमें आपको मिलता है तो अगर आप इस power bank के सारी चीजे देखोगे and pricing 999 देखोगे तो ये power bank obviously आप भी कहोगे ये power bank number one में आती है So I hope guys आपको वीडियो बहुत ही पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई तो like and subscribe करना है मिलते हैं next वीडियो में जो वीडियो होगी आपके comment के उपर तो तब तक के लिए मिलते हैं next वीडियो में बाई बाई